Hello everyone, I hope you all are doing good. I am your maths teacher Aradhana from LearnoHub, a free learning platform where you can learn math, science, SST absolutely free at LearnoHub.com. तो बच्चों, आर यू ऑल रेडी? आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ NCERT solution for class 7 और हम फिनिश करेंगे आज अपना कंपेयरिंग क्वांटिटीज़ की एक्सरसाइज 8.3 का सॉल्यूशन। पिछली क्लास में मैंने इसी एक्सरसाइज के क्वेश्चन नंबर 1 2 3 किए थे और आज हम फिनिश करेंगे एक्सरसाइज 8.3 पूरी की पूरी। और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सभी अपनी नोटबुक और पेन के साथ रेडी होंगे और मेरे साथ साथ सॉल्व करेंगे। तो चलो बच्चों शुरू करते हैं अपना एक्सरसाइज 8.3 का क्वेश्चन नंबर 4। तो क्वेश्चन नंबर 4 क्या कह रहा है? Arun bought a car for rupees three lakhs fifty thousand. The next year the price went up to rupees three lakhs seventy thousand. What was the percentage of price increase? बहुत ही आसान है। देखिए, उसने खरीदी थी थ्री लैक्स फिफ्टी थाउजेंड पर, नेक्स्ट ईयर उसी कार का प्राइस हो गया थ्री लैक्स सेवेंटी थाउजेंड, यानी कि जो कार का ओरिजिनल प्राइस था उससे उसमें हो गया इंक्रीमेंट, यानी कि ऑब्वियसली कार बेचने वाले को हुआ फ़ायदा। ठीक है, अब हमें पता करना है कि उसका कितने परसेंटेज से प्राइस इंक्रीज हुआ है। तो इसके लिए सबसे पहले हम निकाल लेंगे कि क्या इंक्रीज्ड मनी है जो कि कार की बढ़ी है, और फिर हमें प्रॉफिट परसेंट का फॉर्मूला मालूम ही है, वो लगाकर हम फाइंड कर लेंगे कितना परसेंटेज ऑफ प्राइस बढ़ा है। तो चलिए शुरू करते हैं इसको सॉल्व करना। तो हम लिख देंगे price of car, car in first year और इन फर्स्ट ईयर कितना था? थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड। कुछ भी सेंटेंस आप बना सकते हैं with reference to your question. ऐसा नहीं है कि आपको कुछ एकदम पर्टिकुलर, आप लिख भी सकते थे कि price of car on which Arun bought the, on which Arun bought, right? या आप कुछ और भी लिख सकते थे कि uh, money spent by Arun on car, कुछ भी लिख सकते हैं, लेकिन वो होना चाहिए कुछ ना कुछ आपका इस क्वेश्चन के रेफरेंस में, ठीक है। तो मैंने लिख दिया price of car in first year, यानी कि पहली साल जिस साल उसने खरीदा, बाकी उससे पहले और बाद का हमें मतलब नहीं है। तो चलिए अब देखते हैं कि नेक्स्ट ईयर उसका प्राइस कितना बढ़ गया। So price of car in next year, ठीक है, तो नेक्स्ट ईयर में उसका कितना हो गया, बढ़ गया। सीधा सीधा दिख रहा है कि थ्री लैक्स सेवेंटी थाउजेंड हो गया, तो कितना बढ़ गया उसका प्राइस, ट्वेंटी थाउजेंड, राइट। बहुत ही आसान कैलकुलेशन है, कुछ करना ही नहीं है हमें। तो फटाफट हम निकलेंगे इंक्रीज्ड वैल्यू ऑफ और इंक्रीज्ड प्राइस ऑफ कार। तो हम यहाँ पर लिखेंगे इंक्रीज्ड प्राइस ऑफ कितना हो जाएगा, जो हमारी इंक्रीज्ड मनी है, मतलब जो इंक्रीज्ड प्राइस है उसमें से हम अपना प्रीवियस प्राइस को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, जो कि आ गया ट्वेंटी थाउजेंड, राइट। बहुत ही आसान था, कुछ करना ही नहीं था, कैलकुलेशन भी बहुत ही ईजी है। अब हमें निकालना है अपना प्रॉफिट परसेंट। तो प्रॉफिट परसेंट का फॉर्मूला या फिर यहाँ पर हो जाएगा इंक्रीज्ड, ओके, इंक्रीज्ड परसेंट। तो हम यहाँ पर प्रॉफिट, एक तरीके से ये प्रॉफिट ही हुआ है कि हमें जो है वो प्राइस, अ, बढ़ गया कार का, राइट। तो इसमें हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम लिख देंगे increased percent in place of profit percent. वैसे तो प्रॉफिट ही है। अब देखिए इंक्रीज परसेंट हमें निकालना है तो हमारी इंक्रीज्ड वैल्यू हमें पता होनी चाहिए कि कितनी इंक्रीज हुई है अपॉन किस प्राइस पर हुई है, ओरिजिनल वैल्यू पता होनी चाहिए। तो ओरिजिनल वैल्यू ऑफ कार और ओरिजिनल प्राइस ऑफ कार जो भी with respect to the question हमें लिखना होता है, एंड इनटू हंड्रेड। अब सब्सिट्यूट कर देते हैं वैल्यूज़ को फटाफट। तो देखिए ये हो गया हमारा ट्वेंटी थाउजेंड अपॉन हमारा आ गया three lakhs fifty thousand into hundred, क्योंकि परसेंटेज में कर रहे हैं। तो देखिए ये तो उसका हो गया कि इन, अ, ड-, फ्रैक्शन फॉर्म, और उसको कन्वर्ट कर रहे हैं हम अपने, अ, परसेंटेज में, तो लगा देंगे हंड्रेड का मल्टीप्लिकेशन। तो चलिए ज़ीरो ज़ीरो कैंसिल कर देते हैं, यहाँ से कितने हो जाएंगे वन टू थ्री फोर, तो वन टू थ्री फोर, ठीक है, सारे के सारे हो गए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हम इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं, ये हो जाएगा हमारा फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव एंड फाइव टू ज़ा टेन ट्वेंटी, ठीक है। अब देखिए क्या बचा हमारा, फटाफट मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं। यहाँ ऊपर बचा हमारा twenty into two, right, so two into twenty upon seven, जो कि हो जाएगा हमारा फोर्टी अपॉन सेवन, राइट। अब फोर्टी अपॉन सेवन को हम कन्वर्ट कर लेंगे अपने मिक्स फ्रैक्शन में, क्योंकि ये है एक इम्प्रॉपर फ्रैक्शन। तो क्या हो जाएगा, सेवन फाइव ज़ा thirty five, five whole five by seven percent, ठीक है। बहुत ही आसान था, तो हमने इसको निकाल लिया। आप चाहें तो इसे डेसिमल फॉर्म में भी लिख सकते हैं। आपका आएगा कुछ इस तरह से ही फाइव पॉइंट समथिंग कुछ आएगा, तो वो हो जाएगा आंसर। क्योंकि हमें किसी पर्टिकुलर फॉर्म में पहुंचा पूछा नहीं है, तो हमने लिख दिया अपना फ्रैक्शन फॉर्म में। तो कितना प्राइस इंक्रीज हुआ, प्राइस इंक्रीज इन परसेंटेज हो गया five whole five by seven percent. तो आई होप आपको ये अच्छे से समझ आ गया होगा। हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलो बच्चों शुरू करते हैं अपना क्वेश्चन नंबर फाइव। तो क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कह रहा है, I buy a TV for rupees 10,000 and sell it at a profit of 20%. How much money do I get for it? मतलब उसने खरीदी है 10,000 में, यानी ये क्या हो गई, सीपी हो गई। और उसने कितने पर, प्रॉफिट परसेंट में उसको सेल किया है, 20% में। ठीक है, हमें फाइंड करना है उसने कितनी मनी उसको मिली जब उसने सेल किया, यानी कि एसपी, राइट। तो अब देखिए यहाँ पर जब भी आपको ये सीपी, एसपी या, या फिर आपको सीपी और प्रॉफिट परसेंट दिया है या एसपी और प्रॉफिट परसेंट दिया है, तो आप कैसे फाइंड करेंगे in terms of CP and SP, उसके कुछ फॉर्मूले होते हैं जो मैं आपको फटाफट रिकॉल करा देती हूँ। तो पहला फॉर्मूला होता है for SP when CP and profit percent is given. ठीक है, प्रॉफिट परसेंट की बात कर रही हूँ मैं, प्रॉफिट की नहीं। तो लॉट ऑफ डिफरेंस होता है प्रॉफिट परसेंट और प्रॉफिट के बीच में। ठीक है, तो क्या फॉर्मूला होता है एसपी को फाइंड करने का? एसपी हो जाती है हमारी 100 plus profit percent into CP upon 100। ठीक है, ये होता है हमारा एसपी को फाइंड करने का फॉर्मूला। सीपी के लिए होता है फॉर सीपी मतलब cost price when SP and profit percent is given. ये फॉर्मूलाज आप बाई हार्ट भी कर सकते हैं, नहीं तो इनको ना जो हमने फॉर्मूला यूज़ किया था profit percent equal to profit upon CP into 100, उससे भी फाइंड करके निकालते हैं। ठीक है, तो वही जो नॉर्मल कैलकुलेशन करके जो फॉर्मूला आता है वही मैंने यहाँ पर लिख दिया। तो आप इनको बाय हार्ट भी कर सकते हो या आप इसको समझ के याद भी कर सकते हो कि प्रॉफिट के केस में तो ऑब्वियसली कुछ ऐड ही हो रहा है और लॉस के सब केस में हमारा सब्ट्रैक्ट होता है, इससे भी आप याद रख सकते हो। आप देखिए इस टर्म में हमारा सीपी हो जाता है 100 into SP upon 100 plus profit percent. ठीक है, तो देखिए यहाँ पर क्या है, अबव है हमारा 100 प्लस प्रॉफिट परसेंट जब हम एसपी को फाइंड कर रहे हैं, और सीपी में हमारा क्या है, ये चीज़ ऊपर है 100 इंटू एसपी और अपॉन में हमारा एक्चुअली इसका रेसिप्रोकल है, आप बस ये याद रख लीजिए, एसपी में ये है तो सीपी में इसका रेसिप्रोकल है और एसपी का मल्टीप्लिकेशन है क्योंकि हमें सीपी फाइंड करनी है। तो बहुत ईजी वे है इनको याद रखने का कि आप बस ये याद रखिए तो इसका रेसिप्रोकल यहाँ लिखना है। अब देखिए लॉस के केस में क्या होता है वो भी मैं फटाफट आपको बता देती हूँ। तो लॉस के केस में to find SP, okay, to find SP when Loss percent and CP is given. ठीक है, तो इसका भी एक फॉर्मूला है, बहुत ही आसान है वो, मैं आपको फटाफट बताऊंगी और आपको फटाफट रिकॉल भी हो जाएगा, आपने ये डेफिनेटली चैप्टर में पढ़ा ही होगा। तो देखिए क्या होता है, S P equals to hundred minus minus हो जाता है बस, वहाँ प्रॉफिट ऑब्वियसली कोई चीज़ ऐड हो रही है और लॉस में हमारा सब्ट्रैक्ट हो रहा है, तो hundred minus loss percent into C P upon hundred. ठीक है, ये होता है फॉर्मूला हमारा एस पी का। और हमारा सी पी का होता है to find C P when S P and loss percent is given. ठीक है, तो क्या हो जाएगा, रेसिप्रोकल ऑफ दिस वैल्यू, ठीक है, जो कि मैंने आपको बताया, सीपी हो जाएगा हमारा hundred upon hundred minus loss percent, okay, और बस सीपी फाइंड कर रहे हैं तो मल्टीप्लाई बाय एसपी। तो दोनों ही काफ़ी रिलेटेड है, बस क्या डिफरेंस है, यहाँ लॉस परसेंट माइनस हो रहा है, वहाँ पे प्लस हो रहा था in case of profit percent. ठीक है, तो चलिए आई होप आपको फॉर्मूले तो अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अब हम इन्हीं फॉर्मूलों को यूज़ करके, जो भी इसमें फॉर्मूला यूज़ हो रहा है इस क्वेश्चन में, उसे यूज़ करके इसको सॉल्व करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए लिख लेते हैं क्या क्या गिवन है हमें। सीपी ऑफ टीवी हमें गिवन है, CP of TV is rupees ten thousand, right, और प्रॉफिट परसेंट ऑन टीवी हमें गिवन है, वो कितना है हमारा ट्वेंटी परसेंट। तो देखिए हमें सीपी पता है और प्रॉफिट परसेंट पता है, हमें क्या निकालना है, एसपी ऑफ टीवी, राइट, हमें वही फाइंड करना है। तो फटाफट हम फॉर्मूला लगा देंगे, SP equals to in terms of profit hundred plus profit percent upon hundred into CP. चलिए फटाफट वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देते हैं, सभी हमें दी हुई हैं। तो हमारा हो गया हंड्रेड प्लस प्रॉफिट परसेंट हमें कितना दिया गया है ट्वेंटी परसेंट, तो twenty percent upon hundred into CP हमारी कितनी है टेन थाउजेंड। अब सिंपल कैलकुलेशन है, फटाफट इसको सॉल्व कर लेंगे। देखिए तो यहाँ अप में क्या आ जाएगा, ये अप में हो गया ये S P equals to hundred twenty upon hundred into ten thousand, right. अब देखिए जीरोस हमने जीरोस से कैंसिल कर दिए और जो बाकी बचा हुआ है वो हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो वन ट्वेंटी इंटू हंड्रेड जो कि हो जाएगा one two zero and two zero add कर दिए फटाफट। ठीक है, ये मैं आपको कई बार बता चुकी हूँ कि जब भी इस तरह का मल्टीप्लिकेशन होता है पहले वन कर लीजिए, फिर जितने नंबर ऑफ जीरोज है वो बस ऐड कर दीजिए। ठीक है, तो ये आ गया हमारा ट्वेल्व थाउजेंड, मतलब कि उसको ट्वेल्व थाउजेंड का आ, में उसने बेची अपनी टीवी, तभी तो उसको 20% का प्रॉफिट हुआ। तो हम लिख देंगे यहाँ पर सेलिंग प्राइस और the money he got is 12,000। ठीक है, 12,000 रुपीज़ उसको मिले, यानी कि 20% प्रॉफिट में उसने कितने में बेची, उसने बेची 12,000 रुपीज़ में। तो आई होप आपको सारे फॉर्मूले और ये क्वेश्चन जो भी गिवन था उसके बेसिस पे जो फॉर्मूला हमने यूज़ किया वो सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ आ गई होंगी। हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलो बच्चों शुरू करते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 6। तो क्वेश्चन नंबर 6 क्या कह रहा है, Juhi sells a washing machine for rupees 13,500. She loses 20% in the bargain. What was the price at which she bought it? मतलब इसमें क्या क्या दिया गया आपको, सेल्स यानी कि सेलिंग प्राइस दिया गया है, कितना उसको लॉस हुआ है वो भी दिया गया है, 20% उसको लॉस हुआ है। और हमें क्या फाइंड करना है, on what price she bought, यानी कि सीपी हमको फाइंड करना है। ठीक है, तो अब देखिए हमने इससे प्रीवियस क्वेश्चंस में ही, अपने प्रीवियस क्वेश्चन में ही पढ़े थे फॉर्मूले। तो यहाँ पे हमें क्या क्या दिया गया, एसपी दिया गया है और लॉस परसेंट दिया गया है। तो हमें पता है फॉर्मूला, जब हमें एसपी और लॉस परसेंट दिया हुआ है तो क्या फॉर्मूला होता है सीपी फाइंड करने का, वही हम यूज़ करेंगे और फटाफट फाइंड कर लेंगे अपनी सीपी की प्राइस। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लिखेंगे एसपी ऑफ वॉशिंग मशीन। ठीक है, कितना है, 13,500 रुपीज, राइट। अब देखिए loss percent on washing machine, ये भी लिख लेते हैं फटाफट। ठीक है, loss percent on washing machine हमारा है 20% और हमें क्या फाइंड करना है, सीपी ऑफ वॉशिंग मशीन, तो वो हमें फाइंड करना है। तो क्वेश्चन मार्क है, तो हमें पता है फॉर्मूला, क्या फॉर्मूला होता है, CP equals to 100 into SP upon 100 minus loss percent. अभी जस्ट हमने इसके पहले वाले क्वेश्चन में ही ये फॉर्मूला पढ़ा था। तो चलिए फटाफट सारी वैल्यूज़ हमको पता है, सब्स्टिट्यूट कर देते हैं। तो सीपी की वैल्यू फाइंड करने के लिए हमने सब्स्टिट्यूट की वैल्यू, तो 100 इंटू एस पी हमारा कितना था, 13,500, राइट, अपॉन 100 माइनस लॉस परसेंट कितना है, 20। ठीक है, तो ये कुछ इस तरह से आ गया हमारा। अब देखिए सीपी हो जाएगी 100 अपॉन 100 माइनस 20 हो जाता है 80 इंटू 13,500। अब देखिए 0 0 हमने कैंसिल कर दिया। अब देखिए ये हम कर देंगे फटाफट 4 से 4 टू ज़ा एट और ऊपर आ गया हमारा 4 टू ज़ा एट एंड 4 फाइव ज़ा ट्वेंटी, यानी कि जब आप 4 से 100 को डिवाइड करेंगे तो आपका आ जाएगा सॉरी 4 से आप 100 को डिवाइड करेंगे तो आपका आ जाएगा 25। ठीक है, तो देखिए सीपी हो गया हमारा फिर से, अब जो नीटली लिख लेते हैं जो भी आया है उसको, ठीक है, ये हो गया 1350। अब देखिए इससे इसको कर सकते हैं क्योंकि ये एक इवन नंबर है तो 2 से डिविजिबल होगा, और जब इसको डिवाइड करेंगे तो ये आएगा 675। अब हम मल्टीप्लाई करेंगे अपने 675 इंटू 25, तो जब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो सीपी आएगा हमारा, ठीक है, तो हमारी सीपी आ गई 16,875, यानी कि हम लिख देंगे the price at which, at which Juhi bought washing machine, Juhi bought washing machine मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख दे रही हूँ, washing machine is rupees 16,875, यानी कि उसने कितना स्पेंड किया खरीदने में 16,875, लेकिन उसने सेल किया 13,500। तो देखिए अब आपको पता है कि उसकी सीपी ज़्यादा है और एसपी कम है, तो ऑब्वियसली ये लॉस है, तो आप लॉस वैल्यू भी फाइंड कर सकते हैं। कैसे? आप कर देंगे सीपी माइनस एसपी। ठीक है, तो बहुत ही आसान था, फटाफट कर लिया हमने सॉल्व। हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलो बच्चों शुरू करते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 7। तो क्वेश्चन नंबर 7 क्या कह रहा है, फर्स्ट पार्ट पढ़ते हैं इसका। Chalk contains calcium, carbon and oxygen in the ratio ten is to three is to twelve. Find the percentage of carbon in chalk. ठीक है, अब इस तरह के क्वेश्चन हम पहले भी कर चुके हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, जो भी आपको रेशियोज दिए गए हैं, जो भी टर्म में चौक में कैल्शियम, कार्बन और ऑक्सीजन के, वही रिस्पेक्ट में यहाँ लिखे हुए हैं। ठीक है, अब देखिए सबसे पहले हम फाइंड कर लेंगे अपना सम ऑफ रेशियो जो कि हो जाएगा 25, और फिर हमें पता है कि कार्बन जो है वो मिडिल वन है, राइट। तो मिडिल वन क्या पार्ट है, 3, तो थ्री अपॉन ट्वेल्व हो गया हमारा कार्बन का पार्ट। ठीक है, और इंटू हंड्रेड कर देंगे तो हमें उसका परसेंटेज पार्ट पता चल जाएगा। ठीक है, तो वैसे ही हम इसको सॉल्व करेंगे। चलिए शुरू करते हैं अपना फर्स्ट पार्ट सॉल्व करना। तो सबसे पहले हम लिखेंगे सम ऑफ रेशियो। ठीक है, जो भी रेशियो हमको दिया गया तो वो हो गया ten plus three plus twelve यानी कि 25। अब हमें अपना निकालना है कार्बन पार्ट, तो हम निकालेंगे कार्बन पार्ट। चाहे तो आप लिख लीजिए ratio is ten is to three is to twelve. ठीक है, तो कार्बन पार्ट हो जाएगा हमारा इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज। सबसे पहले हम लिखेंगे फ्रैक्शन में, तो 3 आउट ऑफ 25 जो है वो है हमारा कार्बन, ठीक है, इंटू हंड्रेड यानी कि परसेंटेज फॉर्म हो गया। आप देखिए ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा हंड्रेड और फोर इंटू थ्री यानी कि ट्वेल्व परसेंट जो है वो है उसमें कार्बन का पार्ट, ठीक है। तो ये हो गया हमारा फर्स्ट पार्ट। अब आते हैं अपने सेकंड पार्ट पर। तो सेकंड पार्ट में क्या कह रहे हैं, if in a stick of chalk carbon is three gram, what is the weight of the chalk stick. अब देखिए क्या पूछा जा रहा है कि अगर स्टिक में आपका कार्बन, मतलब स्टिक ऑफ चॉक, चॉक आप सबने देखी है, उसमें कार्बन जो है वो है थ्री ग्राम्स, ठीक है, तो हमें वेट पता लगाना है चॉक स्टिक, चॉक स्टिक का। अब देखिए आपको पता है कि चॉक बनी है हमारी कैल्शियम, कार्बन एंड ऑक्सीजन से, ठीक है, लेकिन हमें उसका वेट नहीं मालूम, तो हमें जो चीज़ मालूम नहीं होती वो हम क्या एज्यूम कर लेते हैं, एक्स। तो हम लिख लेंगे अपनी let the weight of chalk is x, ठीक है। फिर उसको हमें पता है कि उसमें ट्वेल्व परसेंट, यानी अभी जस्ट हमने निकाला है ट्वेल्व परसेंट ऑफ एक्स क्या है, कार्बन, जो कि है थ्री ग्राम, तो उससे हमें पता चल जाएगा एक्स। तो चलिए शुरू करते हैं इसको करना। सेकेंड पार्ट आप कैसे करेंगे, आप मान लेंगे let the weight of, of chalk be x. आप देखिए twelve percent of x is what, carbon, which is three gram हमें दिया गया है, ठीक है। अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। Twelve upon hundred into x equal to three gram. अब आप जब भी परसेंटेज को देखेंगे इस तरीके से हम समझे, पहले एक्सरसाइज में भी सॉल्व किया, उसको लिख लेंगे हम अपने फ्रैक्शन फॉर्म में। अब देखिए यहाँ पर हमें x फाइंड करना है, तो ये हो जाएगा ट्वेल्व एक्स इक्वल टू, ये जाएगा उधर तो ये हो जाएगा थ्री इंटू हंड्रेड, ठीक है। अब x हमें निकालना है तो ये यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन में अदर साइड में चला जाएगा डिवीजन में, तो थ्री इंटू हंड्रेड अपॉन ट्वेल्व, ठीक है। आप देखिए इसको सॉल्व कर लेते हैं फटाफट। तो ये हो गया फोर, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व और हंड्रेड अपॉन फोर हो जाएगा हमारा ट्वेंटी फाइव, राइट, यानी कि हमारा वेट ऑफ चॉक आ गया ट्वेंटी फाइव ग्राम्स। तो हम लिख देंगे, ठीक है, हम लिख देंगे वेट ऑफ चॉक, आंसर मैं यहाँ पर लिख रही हूँ, weight of chalk is twenty five gram. तो देखिए हमें पता था कि twelve percent of x is three gram जो कि है हमारा कार्बन, और वो हमने कैसे फाइंड किया था, प्रीवियस क्वेश्चन में हमें फाइंड कर लिया था कि कितना परसेंटेज पार्ट है हमारा अ, अ, कार्बन का चौक में, तो उससे हमें पता चल गया। आई होप आपको ये अच्छे से समझ आ गया होगा। हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलो बच्चों शुरू करते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 8। तो क्वेश्चन नंबर 8 क्या कह रहा है, Amina buys a book for rupees 275 and sells it, it at a loss of 15%। ठीक है, how much does she sell it for. अब देखिए हमें क्या क्या दिया गया है। सबसे पहले उसने बाई की है, यानी ये क्या है हमारी सीपी है। फिर उसके बाद क्या दिया गया है हमें, लॉस परसेंट दिया गया, और हमें फाइंड करना है कि उसने कितने में उसको सेल किया, यानी कि सेलिंग प्राइस। तो हमारे पास फॉर्मूला है जहां हमें लॉस परसेंट और सीपी गिवन हो तो कैसे फाइंड करेंगे, एसपी। तो चलिए उसी के बेसिस पे हम इसको सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हम लिख लेते हैं जो हमें गिवन है, तो हम लिखेंगे सीपी ऑफ बुक। ठीक है, तो वो कितनी आई हमारी, रुपीज़ 275। ठीक है, फिर उसको लॉस परसेंट हुआ है, लॉस हुआ है उसको, तो लॉस परसेंट गिवन है, तो लॉस परसेंट ऑन बुक जो कि आ गया हमारा 15%। और हमें फाइंड करनी है एसपी ऑफ बुक, यानी कि selling price of the book. ठीक है, तो वो हमने क्वेश्चन मार्क कर दिया। ये सब हमें पता था और ये हमें फाइंड करना है। अब हमें फॉर्मूला भी मालूम है in terms of CP and loss percent to find SP. तो हम लिख लेंगे वो फॉर्मूला क्या होता है, SP equals to 100 minus loss percent upon 100 into CP। ठीक है, तो चलिए फटाफट सब्स्टिट्यूट करते हैं वैल्यूज। तो हमारा लॉस परसेंट हमको पता ही है कितना हुआ है, 15% अपॉन 100 इंटू सीपी हमारी कितनी है, 275। ठीक है, अब ये हो गया। अब फटाफट इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए क्या आ जाएगा, एस पी इक्वल्स टू ऊपर आ गया हमारा 85 अपॉन 100, यानी कि ये वैल्यू और इंटू 275। अब देखिए इन दोनों को हम सिंप्लीफाई कर देंगे 25 से, तो ये आ गया 11, ये हो गया 4 ज़ा। ठीक है, अब क्या लेफ्ट आउट बचा उसको हम मल्टीप्लाई कर लेंगे, 85 इंटू 11 अपॉन 4। अब देखिए कुछ भी सिंप्लीफाई नहीं होगा, कोई भी ऐसे कॉमन फैक्टर नहीं है जो या तो 11 और 4, क्योंकि ये तो एक प्राइम नंबर है, और 85 और 4 को भी डिवाइड करें तो यानी जो है वही रहेगा, कुछ हम रिड्यूस नहीं कर सकते। तो हम फटाफट मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो ये आ जाएगा हमारा, ठीक है, 935 अपॉन 4। ठीक है, अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो अब हम इसको डिवाइड करेंगे, तो ये देखिए 935 को डिवाइड किया जब हमने 4 से, तो हमारा जाएगा 2 ज़ा। ठीक है, 4 2 ज़ा 8, यहाँ आ गया 1 और यहाँ से ब्रिंग डाउन किया हमने थ्री, ये तो सभी को आता होगा, नॉर्मल डिवीजन है। अब देखिए फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, क्या ब्रिंग डाउन हुआ हमारा वन के बाद, ये आया सब्ट्रैक्शन के बाद, और फाइव हमारा ब्रिंग डाउन हुआ। अब अगेन हमारा फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, क्योंकि फोर फोर ज़ा तो सिक्सटीन है, जो कि फिफ्टीन से ज़्यादा हो गया। अब देखिए यहाँ आ गया थ्री। अब हमारे पास कुछ भी नहीं है ब्रिंग डाउन करने के लिए और हमारा यहाँ पे थ्री रिमाइंडर है, तो हम किस कॉन्सेप्ट को लाएंगे, अपने डेसिमल कॉन्सेप्ट को। तो यहाँ पर भी डेसिमल और यहाँ पर भी डेसिमल, और डेसिमल के बाद हम ऐड कर देते हैं जितने मर्जी चाहे उतने जीरोस। तो मैंने यहाँ पर केवल लिए अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से थ्री जीरोस, अगर नहीं होगा तो और ले लेंगे, ठीक है। तो देखिए मैंने लाया अपना फर्स्ट जीरो, तो देखिए कितने टाइम्स डिवीजन गया, सेवन ज़ा, राइट। अब बचा टू, ब्रिंग डाउन किया मैंने नेक्स्ट जीरो, तो कितने टाइम्स डिवीजन गया, फाइव ज़ा, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी। तो देखिए हमारा कुछ आंसर आ गया S P equals to rupees two thirty three point seven five. Unit को हमें इग्नोर नहीं करना है, फाइनल आंसर में हमें यूनिट को जरूर लिखना है। भले ही आप कैलकुलेशन के टाइम पे थोड़ा टाइम के लिए आप यूनिट ना लिखें, लेकिन फाइनल आंसर में आपको यूनिट लिखना ही है। यानी कि हमारा सेलिंग प्राइस आ गया rupees two thirty three point seven five, और उसने कितने में बाई किया था, टू सेवेंटी फाइव में। तो क्लियरली हमें दिख रहा है कि उसको लॉस ही हुआ है, ठीक है। अब आपको पता करना है कि कितना लॉस अमाउंट है, तो आप क्या करेंगे, एस पी छोटा है और हमारा सी पी ज़्यादा है, तो हमें कैसे लॉस अमाउंट पता चल जाएगा, सी पी माइनस एस पी से, ठीक है। तो हम लिख देंगे she sold book for rupees two thirty three point seven five, यानी कि two thirty three rupees and seventy five पैसा। आई होप आपको ये अच्छे से क्लियर हो गया होगा। हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलो बच्चों शुरू करते हैं अपना क्वेश्चन नंबर नाइन। तो क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या है, find the amount to be paid at the end of three years in each case. अब देखिए यहाँ पर हमारा कॉन्सेप्ट आ गया सिंपल इंटरेस्ट का। यहाँ पर हमें दिया गया है principal and rate of interest and time also दिया गया है। तो हमने फॉर्मूला आपने भी और आपने ये पहले भी पढ़ा होगा, ऐसा नहीं कि इसी चैप्टर में आपने इसको प्रीवियस क्लास में भी पढ़ा होगा कि सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला होता है P यानी कि प्रिंसिपल इंटू आर यानी rate of interest into T यानी कि टाइम, कितने टाइम के लिए आपने लिया है वो मनी, अपॉन हंड्रेड। अब हंड्रेड क्यों आता है, क्योंकि रेट हमें हमेशा दिया जाता है इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज। तो रेट को अगर हम आप नॉर्मल फॉर्म में लिखना चाहते हैं, फ्रैक्शन फॉर्म में, तो अपॉन हंड्रेड ही करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये होता है फॉर्मूला, इससे हमें पता चल जाता है इंटरेस्ट, ठीक है, इंटरेस्ट की वैल्यू। अब जब इंटरेस्ट फाइंड हो जाता है तो अमाउंट जो हम अपने किसी भी जिससे हमने बोरो की है मनी, उससे हम अमाउंट देते हैं, वो क्या होता है, जो भी हमने अमाउंट उससे बोरो किया प्लस इंटरेस्ट मनी, यानी अमाउंट होता है हमारा हमेशा प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट वैल्यू, ठीक है। ये आपने चैप्टर में भी पढ़ा होगा। तो चलिए इसी बेसिस पे हम सॉल्व करेंगे ये दोनों क्वेश्चंस। तो शुरू करते हैं। देखिए बच्चों, पहले क्वेश्चन में हमें क्या दिया गया है, ए पार्ट में हमें दिया गया है प्रिंसिपल, यानी कि पी से हम रिप्रेजेंट करते हैं प्रिंसिपल को, और प्रिंसिपल क्या होता है? The amount which we borrow from someone, it can be a bank, it can be a person और it can be anything, right. अब देखिए यहाँ पर हमें even it can be our parents, right, किसी से भी हम बोरो कर सकते हैं मनी हेल्प के लिए, लेकिन हमें जब उसको वापस करना होता है तो हमें देना पड़ता है विद इंटरेस्ट। तो इसीलिए हम निकालते हैं सबसे पहले इंटरेस्ट वैल्यू और फिर उसको ऐड करते हैं अपने प्रिंसिपल वैल्यू में और वो अमाउंट हमें पे करना पड़ता है। इसलिए हमेशा कहा जाता है कि don't borrow money from anyone, क्योंकि हमेशा हमें उसमें लॉस ही हो जाता है। तो देखिए प्रिंसिपल क्या है हमारा यहाँ पर 1200 और हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट है यानी कि परसेंटेज फॉर्म में दिया गया है 12%, ठीक है, और टाइम हमारा दिया गया है 3 इयर्स, तो टाइम है हमारा 3 इयर्स, ठीक है, हमने 3 इयर्स लिख लिया। अब हमें फॉर्मूला मालूम है, इंटरेस्ट, सिंपल इंटरेस्ट लिख देते हैं या फिर हम इसको केवल इंटरेस्ट से भी रिप्रेजेंट करते हैं। तो सिम इंटरेस्ट हो जाएगा हमारा P into R into T upon hundred. चलिए वैल्यूज़ को सब्स्टिट्यूट करते हैं फटाफट। तो वैल्यूज़ हमारी हैं, प्रिंसिपल है हमारा 1200 इंटू आर है हमारा 12 और टाइम है हमारा 3। जैसे स्कूल का प्रिंसिपल होता है ना, उससे डर लगता है, ऐसे ही जो अमाउंट जब हम बोरो कर लेते हैं ना, हमेशा हमको टेंशन रहती है कि इसको कैसे पे करें, कैसे पे, जितनी जल्दी पे कर देंगे उतना ही हमें इंटरेस्ट कम पे करना पड़ता है, ठीक है। अब जैसे कि आप मान लीजिए आपने लिया है 3 इयर्स के लिए, अगर आप इसे 2 इयर्स में ही वापस कर देंगे तो आपका केवल 2 इयर्स के जितना पैसा आया इंटरेस्ट वही पे करना पड़ेगा। जैसे प्रिंसिपल के स्कूल से प्रिंसिपल से डर लगता है ना, वैसे इस प्रिंसिपल अमाउंट मनी से भी हमें हमेशा डर ही लगता है, ठीक है। तो चलिए निकाल लेते हैं अपॉन 100, तो ज़ीरो ज़ीरो कैंसिल हो गए। अब हम जो भी वैल्यूज़ हैं उनको मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो देखिए ट्वेल्व ट्वेल्व सा होता है हमारा 144 और 144 इंटू थ्री कर लेते हैं तो हमें पता चल जाएगी अपनी इंटरेस्ट मनी। तो देखिए इंटरेस्ट मनी आ गई हमारी फॉर 3 इयर्स 432 रुपीज़ और हमने बोरो किए थे 1200, राइट। अब हमें जो अमाउंट देना है जिससे भी हमने बोरो किया वो हो जाएगा हमारा principal amount plus interest value, ठीक है। तो यानी कि 1200 जो कि हमने बोरो किया था प्लस 432, तो कितना हो गया ये, ये हो जाएगा हमारा 1632 रुपीज़। यानी कि देखिए हमें लॉस ही हुआ, हमने लिया तो 1200 था लेकिन हमें अपनी पॉकेट से 432 और देना पड़ गया। इसीलिए कहा जाता है कि भैया अगर मनी बोरो करो तो जल्दी से जल्दी उसको पे कर दो, ठीक है। तो हमें पता चल गया अपना इंटरेस्ट और फिर उसके बाद पता चल गया amount which we need to pay.
ठीक है, तो ये हो गया हमारा अमाउंट और ये आ गई हमारी इंटरेस्ट वैल्यू। तो आई होप आपको ये अच्छे से क्लियर हो गया होगा। हम चलते हैं इसके सेकंड पार्ट। चलो बच्चों हम करते हैं इसका बी पार्ट। तो बी पार्ट में हमें क्या क्या दिया हुआ है, हमें प्रिंसिपल दिया गया है और हमें रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया गया है और हमें टाइम दिया गया है। तो ठीक है, तो चलिए फटाफट हम लिख लेते हैं हमें क्या क्या गिवन है। तो प्रिंसिपल हमारा है rupees seven thousand five hundred, rate of interest है हमारा फाइव परसेंट और हमारा जो टाइम है वो तो सेम ही है थ्री इयर्स। तो हमें पता है कि हम इंटरेस्ट वैल्यू कैसे निकाल लेंगे। इंटरेस्ट का फॉर्मूला होता है P into R into T upon hundred. तो चलिए इससे फटाफट हम निकाल लेते हैं इंटरेस्ट अपना। तो इंटरेस्ट अमाउंट आ गया हमारा, वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे फटाफट। P है हमारा seven thousand five hundred, rate five percent, T है हमारा three upon hundred, zero zero हमने कैंसिल कर दिए। अब हमें आई पता चल जाएगा, आई हमारा आ जाएगा सेवेंटी फाइव इंटू फिफ्टीन। ठीक है, मैंने इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लिया, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। आप देखिए किसी भी रूप में आप चाहे इन दोनों को पहले मल्टीप्लाई कीजिए, फिर इन दोनों को कीजिए, फिर या फिर आप seventy five into three into five करिए, कुछ भी करिए आंसर सेम ही आना है। ठीक है, तो ये आ जाएगा हमारा, तो ये आ गया हमारा इंटरेस्ट वैल्यू। ठीक है, अब हमें निकालना है अपना अमाउंट। तो अमाउंट होता है हमारा प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट। तो हमें पता ही है हमारा प्रिंसिपल कितना है, हमारा प्रिंसिपल है सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। यहाँ पे मैं स्कूल वाले प्रिंसिपल की बात नहीं कर रही हूँ, जो मनी हमने बोरो की है उसकी बात कर रही हूँ। ठीक है, और इंटरेस्ट हमारा है वन थाउजेंड वन ट्वेंटी फाइव। ठीक है, अब देखिए ये हो गया हमारा, फटाफट हम इसको ऐड करेंगे तो ये आ जाएगा eight thousand six hundred twenty five, यानी कि हमें पे करना पड़ेगा after three years eight thousand six hundred twenty five. I hope आपको ये भी अच्छे से क्लियर हो गया होगा। हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलो बच्चों शुरू करते हैं अपना क्वेश्चन नंबर टेन। तो क्वेश्चन नंबर टेन क्या कह रहा है, What rate gives rupees 280 as interest on a sum of rupees 56,000 in 2 years? अब देखिए इस क्वेश्चन को आपको बहुत ध्यान से पढ़ना है। सबसे पहले हमें क्या दिया गया है, व्हाट रेट, यानी हमें क्या फाइंड करना है, हमें रेट फाइंड करना है। ठीक है, गिव्स रुपीज 280 एज इंटरेस्ट, यानी कि इंटरेस्ट है हमारा रुपीज 280। ठीक है, on a sum of rupees 56,000, यानी कि जो मनी हमने बोरो की है वो है हमारी 56,000, और money which we lend और बोरो इज कॉल्ड हमारा प्रिंसिपल। ठीक है, और हमें टाइम दिया गया है। अब टाइम हमारा है टू इयर्स, हमें फाइंड करना है अपना रेट ऑफ इंटरेस्ट। अब हमें इंटरेस्ट का फॉर्मूला पता है, ये आपने चैप्टर में भी पढ़ा होगा कि रेट, अ, इंटरेस्ट का फॉर्मूला होता है पी आर टी अपॉन हंड्रेड। अब इसी से देखिए मैं आपका फॉर्मूला निकालूंगी रेट को फाइंड करने का। देखिए हमें रेट फाइंड करना है, हमें आई पता है, हमें पी पता है, टी पता है। तो देखिए हम इसको यहाँ ले जाते हैं तो ये हो जाएगा हमारा I into hundred equals to P into R into T, ठीक है। अब हमें आर फाइंड करना है तो रेस्ट ऑफ द वैल्यूज़ को हम ले जाते हैं इस साइड जो हमें पता है, तो ये दोनों चली जाएंगी डिवीज़न में, ठीक है। तो क्या फॉर्मूला आ जाएगा, फॉर्मूला हो जाएगा हमारा रेट फाइंड करने का, इसी फॉर्मूले से जो बेसिक फॉर्मूला है उससे ही आ रहा है, वो हो जाएगा I into hundred upon P into T, यानी दोनों डिवीज़न में गए तो अपॉन में आ गए पी इंटू टी, ठीक है। तो देखिए हर चीज़ का फॉर्मूला जो ये बेस फॉर्मूला है I equals to P R T upon hundred, उससे फाइंड हो जाता है। अब देखिए अगर आपको मान लो टाइम फाइंड करना होता तो उसका क्या हो जाएगा, टाइम को हम यहाँ रखेंगे, बाकी सारी चीज़ों को यहाँ ले जाएंगे तो वो हो जाएगा I into hundred upon P into R, ठीक है। ऐसे अगर हमें प्रिंसिपल फाइंड करना होता तो हम रखते I into hundred and upon हो जाता आर इंटू टी। तो देखिए इस बेस फार्मूला से रेस्ट ऑफ द फार्मूलाज हमारे आ गए, यानी कि अगर हमें थ्री थिंग्स पता है तो हम फोर्थ थिंग फाइंड कर सकते हैं इसी फार्मूले को यूज़ करके, ठीक है। तो अब हम ये वाला फार्मूला डायरेक्ट यूज़ करते हैं और सॉल्व कर लेते हैं अपने रेट ऑफ इंटरेस्ट की वैल्यू को। तो चलिए सब्स्टिट्यूट करते हैं वैल्यूज। रेट इक्वल्स टू हो जाएगा आई हमारा कितना है 280। क्वेश्चन को आपको बहुत ध्यान से पढ़ना है और देख लेना है कि क्या क्या गिवन है। बहुत सारे बच्चे ना यहाँ सम को कभी-कभी अमाउंट लिख देते हैं जो कि रॉन्ग हो जाता है। आपको समझना है कि इंटरेस्ट दिया गया है तो इंटरेस्ट क्या हो जाएगा 56,000 प्लस ये वैल्यू जो कि हमारा हो जाएगा अमाउंट, ठीक है। तो आपको ये चीज़ें बहुत ध्यान से पढ़नी है और समझनी है। अब देखिए यहाँ हो गया हमारा इंटरेस्ट, ये इंटू हंड्रेड तो था ही, पी की वैल्यू है हमारी 56,000 इंटू टी है हमारा 2 ईयर्स, ठीक है। बहुत ही आसान था। तो सबसे पहले तो हम कर लेते हैं अपने ज़ीरोज़ को कैंसिल। तो ये देखिए 1 2 3 ज़ीरोज़ ऊपर भी चले गए। अब देखिए यहाँ पे हम करते हैं इसको 2 1 ज़ा और ये हो जाएगा हमारा 14। तो क्या आ गया हमारा 14 अपॉन 56। अब इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए, दोनों किससे डिवाइड हो जाएंगे, 14 से ही हो जाएंगे। 14 वन ज़ा एंड 14 फोर ज़ा, 1 फोर्थ। और 1 फोर्थ हमारा जब हम डिवाइड करते हैं, यानी 1 को जब हम 4 से डिवाइड करते हैं तो वो आता है 0.25, यानी 0.25% हो गया हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट। जब भी हम रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात करेंगे ये हमेशा होता है परसेंट में यहाँ, तो please don't forget to put percentage sign जब भी हम रेट ऑफ इंटरेस्ट को फाइंड कर रहे हैं। तो क्या हो गया हमारा rate of interest, rate of interest है हमारा 0.25%, यानी बहुत ही माइन्यूट। ठीक है, तो आई होप आपको ये अच्छे से समझ आ गया होगा। हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलो बच्चों शुरू करते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 11। तो क्वेश्चन नंबर 11 में हमें क्या दिया गया है, if Meena gives an interest of rupees 45 for 1 year at 9% rate per annum, what is the sum she has borrowed. यानी कि हमें क्या फाइंड करना है, बोरो मनी को हम क्या कहते हैं, प्रिंसिपल। तो हमें यहाँ फाइंड करना है प्रिंसिपल, और क्या क्या गिवन है इसके लिए हमें ध्यान से पढ़ना होगा क्वेश्चन। तो देखिए सबसे पहले क्या दिया गया है, Meena gives an interest of rupees 45, यानी इंटरेस्ट जो उसने दिया है वो है हमारा 45 रुपीज़। ठीक है, फॉर 1 ईयर, यानी कि टाइम हमारा कितना है 1 ईयर, और हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, रेट ऑफ इंटरेस्ट है हमारा 9% पर एनम। ठीक है, तो पर एनम का मतलब 1 ईयर के लिए 9% हमें रेट ऑफ इंटरेस्ट देना है। What is the sum she has borrowed, अब हमें फाइंड करना है अपना प्रिंसिपल। तो हम कैसे फाइंड कर लेंगे, उसी बेसिक फार्मूला से हमारा आ जाएगा। क्या आ जाएगा हमारा, हो जाएगा, देखिए आई इक्वल्स टू होता है P into R into T upon 100। अब हमें P फाइंड करना है तो बाकी सबको हम ले जाएंगे उस साइड, केवल P हमें यहाँ रखेंगे। तो P इक्वल्स टू हो जाएगा I into 100 upon R T। ठीक है, ये हो गया। अब हम इसमें फटाफट वैल्यूज़ को सब्स्टिट्यूट कर देंगे। तो प्रिंसिपल हो जाएगा हमारा, आर की वैल्यू हमारी, आई की वैल्यू हमारी क्या थी 45, और हमारा 100 तो था ही फॉर्मूला में, अपॉन आर कितना है हमारा 9 और टी है हमारा 1। बहुत ही आसान है कैलकुलेशन, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव हो गया। ठीक है, तो हमारा देखिए प्रिंसिपल आ गया फाइव इंटू हंड्रेड, यानी कि प्रिंसिपल हो गया हमारा 500 रुपीज़, यानी कि उसने 500 रुपीज़ जो थे वो बोरो किए थे। अब देखिए अगर आपको पता करना है कि उसने क्या अमाउंट बोरो, अ, पे किया, तो देखिए 500 तो उसका प्रिंसिपल था और उसने इंटरेस्ट कितना दिया 45, तो वो हो जाएगा 545 अमाउंट जो उसने पे किया। अब आपको अमाउंट पता है, रेट ऑफ इंटरेस्ट पता है, सभी कुछ पता है, तो आप अपने, अपना वेरीफाई भी कर सकते हैं। इंटरेस्ट आ जाएगा आपका 45 जब आप सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो बहुत ही आसान है इसकी कैलकुलेशन। सिंपल इंटरेस्ट में सिर्फ फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, आपको बस अच्छे से क्वेश्चन को पढ़ना है, क्या गिवन है वो समझना है और बस उसी के हिसाब से आपको सब्सटीट्यूट कर देनी है वैल्यूज़ अपने फॉर्मूले में। तो आई होप आपको ये सारे क्वेश्चंस अच्छे से समझ आ गए होंगे। तो बच्चों ये तो था हमारे चैप्टर नंबर 8 कंपेयरिंग Quantities की एक्सरसाइज 8.3 का पूरा सॉल्यूशन। मुझे पूरी उम्मीद है आप सबने इसको मेरे साथ साथ सॉल्व किया होगा और अच्छे से समझा होगा। आप और हम ऐसे ही जुड़े रहेंगे और फिनिश करेंगे पूरा ncert solution। और आप सभी जानते हैं LearnoHub फ्री है बट बेस्ट है। Thank you.